मनुष्य के बारे में बाइबल में दो विशेष अवस्थाओं के बारे में बहुत कुछ बातें करती हैं, और वो है शारीरिक जीवन और आत्मिक जीवन। शारीरिक जीवन और आत्मिक जीवन, इन दो विषय के बारे में बाइबल बहुत कुछ कहती है कि जो शारीरिक जीवन है वो थोड़े समय का है, लेकिन जो आत्मिक जीवन है वो अनंत काल तक का है। और इसी के बारे में प्रभु यीशु मसीह भी कह, कई बार कह चुके हैं अपने सुसमाचार में, और पौलुस प्रेरित भी इसके बारे में बहुत आ, बार कह चुका है कि शरीर के अनुसार नहीं, आत्मा के अनुसार चलो। अब जब हम देखते हैं जो शारीरिक मनुष्य है वो किस प्रकार का उसका व्यवहार होता है, किस प्रकार से वो आ, अपने जीवन की अगुवाई करता है। एक तो हुआ पुराना मनुष्यत्व और एक हुआ नया मनुष्यत्व। पुराना मनुष्यत्व अर्थात शारीरिक मनुष्य, वो शरीर के अनुसार सोचता है, और जो नया मनुष्यत्व है या आत्मिक जीवन, आत्मिक व्यक्ति, वो आत्मा के अनुसार सोचता है, उसके अनुसार चलता है। तो ये दो जो जीवन है उसके बारे में बाइबल बहुत कुछ कहती है। चलिए मैं परमेश्वर के वचन से आपको ये बातें बताने की कोशिश करूंगा। मैं आपके लिए पढ़ूंगा मरकुस रचित सुसमाचार उसका सात अध्याय 21 से 23 पद। यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह कहते हैं, जो भीतर से निकलता है वो ही मनुष्य को अशुद्ध करता है। बीस, बीस से मैं आपके लिए पढ़ूंगा। फिर उसने कहा, जो मनुष्य में से निकलता है वही मनुष्य को अशुद्ध करता है। अर्थात भीतर से, अर्थात मनुष्य के मन से बुरे बुरे विचार, व्यभिचार, चोरी, हत्या, परस्त्रीगमन, लोभ, दुष्टता, छल, लुचपन, कुदृष्टि, निंदा, अभिमान और मूर्खता निकलती है। ये सब बा-, बुरी बातें भीतर ही से निकलती है और मनुष्य को अशुद्ध करती है। अब जैसे कि आप इस, अ, डायग्राम में देख रहे हैं, बाईं तरफ जो व्यक्ति है वो शारीरिक मनुष्य है, और ये आपको शायद दिखाई नहीं देगा, बहुत ही छोटे-छोटे अक्षरों में लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर जो उसके दिल से निकलता है, भीतर से निकलता है, जो प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि ये मनुष्य क्या है, शारीरिक है। वो शारीरिक की, की जो अभिलाषाएं हैं उससे उसका जीवन चलता है। घमंड हुआ, चोरी हुआ, धोखाधड़ी हुआ, आप अभिलाषाओं से भरी आँखें हुई, हत्या हुई, मूर्खता की बातें हुई, बुरे विचार हुए, और व्यभिचार की बात है, दुष्टता की बात है, लालच की बात है, और शारीरिक की जो, जो अभिलाषाएँ जो मैंने अभी आपके सामने पढ़ा, प्रभु यीशु मसीह ने कहा ये शारीरिक मनुष्य को बिगाड़ दी। और इसका कारण ये क्यों बिगाड़ देती? क्योंकि उसका मनुष्यत्व या अंदर का जो मनुष्यत्व है वो पाप के दायरे में आ गया है, पाप के अभिलाषाओं में फंस गया है। और कभी-कभी ये भी होता है कि जो व्यक्ति अपने आप को मसीही कहता है वो भी शारीरिक हो सकता है, वो भी शारीरिक हो सकता है। हाँ, वो कह सक-, कह दे कि हाँ भाई मैंने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया, मेरा जीवन आ, अब नया है और मेरा नाम जीवन की पुस्तक में लिखा है, ये सब बातें, और बाइबल की कई आ, पद वो कोट भी कर देगा, लेकिन एक्चुअलिटी में उसका जीवन शारीरिक बातों में, कार्नल जिसे कहते हैं इंग्लिश में हम कहते हैं, शरीर देह की जो वासनाएँ हैं उससे वो चलता है। और ये भी व्यक्ति शारीरिक बहुत मतलब हो सकता है। कई ऐसे विश्वासी जो अपने आप को विश्वासी तो कहते हैं लेकिन वो शरीर के अनुसार चलते हैं। और इसीलिए पौलुस ने कुरिन्थ के लोगों को बहुत जबरदस्त एक फटकार लगाई और कहा कि तुम अपने आप को विश्वासी कहते हो, लेकिन तुम्हारा जीवन, तुम्हारा हाव भाव, तुम्हारा सब कुछ, चाल चलन, व्यक्तित्व वही पुराने मनुष्यत्व के समान है। पुराना मनुष्यत्व अभी तक हावी है, है? शारीरिक अभिलाषाओं के अनुसार तुम चल रहे हो, ऐसे कैसे हो सकता है? क्यों? क्योंकि तुमने अपना माइंड, अपना दिमाग, अपना व्यक्तित्व, अपने सोचने समझने की जो क्षमता है वो शरीर की अभिलाषाओं पर केंद्रित कर रखा है। गलातियों उसका पाँच अध्याय उन्नीस और इक्कीस पद में भी यही बात हम पढ़ते हैं कि शरीर के काम तो प्रकट हैं और हमारे से कुछ मसीही लोग इसमें फंस से गए हैं, है ना। तो हमें होशियार रहना है, मुझे होशियार रहना है, आपको होशियार रहना है। मैं आपके लिए पढ़ूँगा गलातियों की पत्री उसका पाँच अध्याय और उसका उन्नीस से इक्कीस पद। सुनिए क्या लिखा हुआ है। शरीर के काम तो प्रकट हैं, या अठारह समय आपके लिए पढ़ देता हूं। <clears throat> और यदि तुम आत्मा के चलाए चलते हो तो व्यवस्था के अधीन न रहो।
शरीर के काम तो प्रकट हैं, अर्थात व्यभिचार, गंदे काम, लुचपन, मूर्ति पूजा, टोना, बैर, झगड़ा, ईर्ष्या, क्रोध, विरोध, फूट, विधर्म, डाह, मतवालापन, लीला क्रीड़ा और इनके जैसे और और काम हैं। इनके विषय में मैंने तुमको पहले से कह देता हूँ कि जैसा पहले कह भी चुका हूँ कि ऐसे ऐसे काम करने वाले परमेश्वर के राज्य के वारिस नहीं होंगे। बहुत साफ रीति से यहाँ पर परमेश्वर का वचन आ, या कहता है आपके लिए और मेरे लिए। अच्छा, जो अविश्वासी हैं वो तो शारीरिक इच्छाओं पर, शारीरिक अभिलाषाओं पर स्वाभाविक रूप से वो चलते हैं, लेकिन जो अपने आप को मसीह कहते हैं, चर्च जाते हैं, कलीसिया में सब भाग लेते हैं और इस प्रकार के जब काम करते हैं तो तो शारीरिक कहलाएँगे, क्योंकि उन्होंने अपनी जो मानसिकता है, अपनी जो मन की जो <clears throat> इच्छाएँ हैं, वो शरीर की अभिलाषाओं पर केंद्रित रखा हुआ है और इसीलिए ये व्यक्ति जैवन जीवन बिल्कुल नहीं बिता सकता। यहाँ पर लिखा हुआ है, मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ, गलातियों पाँच सोलह और सत्रह पद भी मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ। यहाँ लिखा हुआ है, पर मैं कहता हूँ आत्मा के अनुसार चलो। पौलुस यहाँ पर लिख रहा है, गलतियों की जो कलीसिया थी उनको लिख रहा है, पर मैं कहता हूं आत्मा के अनुसार चलो तो तुम शरीर की लालसा किसी रीति से पूरी ना करोगे, क्योंकि शरीर और आत्मा के विरोध में और आत्मा शरीर के विरोध में लालसा करता है, और ये एक दूसरे के विरोधी हैं, इसलिए कि जो तुम करना चाहते हो वह ना करने पाओ। तो देखिए यहाँ पर दो प्रकार के, एक प्रकार का ना खींचातानी चल रहा है, जैसे हम बोलते हैं ना, आपने देखा होगा रस्सा खींच वाला जो एक गेम होता है, है ना, स्पोर्ट्स में आपने देखा होगा कभी-कभी कॉलेज और इधर उधर स्कूल्स में आ, दो पार्टियां होती हैं, एक पार्टी उधर दूसरी साइड में होती है, बड़ा मोटा सा रस्सा होता है, और एक पार्टी इधर होती है, बराबर के नंबर होते हैं, और <clears throat> उनको ये करना होता है कि भाई रस्सा खींच करके अपनी शक्ति से आ, वो पर्टिकुलर पॉइंट से बाहर निकलना है, जीतना है। तो दोनों तरफ से आपने देखा होगा बड़े खिंचाई करते हैं, दोनों तरफ से। उस साइड वाला खिंचाई करता है, पूरे दस बारह लोग होंगे, और इस साइड वाले भी दस बारह लोग होंगे, और जो सबसे मजबूत, शक्तिशाली, जिसके पास ज्यादा सामर्थ्य है, वो दूसरे पार्टी को हरा देता है, कि अपनी तरफ खींच लेता है। बिल्कुल ऐसी प्रकार से ही हमारे जीवनों में भी आत्मा और शरीर का खिंचाव होता। आत्मा तो चाहता है कि भाई हम अपना जीवन प्रभु की आत्मा के अनुसार चलाएं, लेकिन शरीर की जो अभिलाषाएं हैं, घमंड है, चोरी है, धोखाधड़ी है, आंखों की अभिलाषाएं हैं, गल, गलत चित्रों को, पोर्नोग्राफी, गंदे चित्रों को देखना, मूवीज को देखना, फुलिशनेस, बुरे विचार और <clears throat> परमेश्वर के विरोध में ऐसी ऐसी चीजें जो मैंने अभी आपके सामने पढ़ा, ये भी खींचता है। अब वो डिपेंड करता है यार, मैं अपना जो संतुलन है, मैं अपनी सोचने की, समझने की जो सामर्थ्य है, वो किसकी तरफ दूं, शरीर की ओर लगाऊं या आत्मा की ओर लगाऊं। अगर मैं शरीर की ओर लगाता हूं तो ये स्वाभाविक है कि मैं गिर जाऊंगा, मतलब और मैं हार जाता हूं। तो इसीलिए दूसरी तरफ एक और फिर उसके बाद दूसरा खिंचाई होता है, और वो है आत्मिक। परमेश्वर चाहता है कि हम शारीरिक नहीं आत्मिक जीवन बिताएं। ये बहुत अत्यंत आवश्यक है। और इसीलिए आप देख रहे हैं यहाँ पर ये जो व्यक्ति है उसके हाथ में बाइबल है, और अगर आप ध्यान से देखें और उसका दिल में एक परिवर्तन हुआ। बाएं वाले में परिवर्तन नहीं हुआ, वो वैसे ही काला का काला, मतलब वैसे ही पुराना मनुष्यत्व है। लेकिन दाहिनी तरफ जो नया मनुष्यत्व है वो खुश है, उसके चारों तरफ पवित्र आत्मा की उपस्थिति है, the presence of the Holy Spirit is there, और वो खुश है। ये बाएं वाला क्या है, दुखी है और नाराज है। आ, वो बोलता है यार मैं इन चीज़ों पर विजय प्राप्त कर ही नहीं सकता, सिगरेट पर मैं विजय प्राप्त ही नहीं कर सकता, व्यभिचार पर मैं विजय प्राप्त ही नहीं कर सकता। कहने का मतलब ये है कि वो बिल्कुल अलग है। लेकिन जो आत्मिक व्यक्ति है, जो आपके दाहिनी तरफ दिख रहा है और नीचे मैंने लिखा है आत्मिक, वो खुश है। क्यों? क्योंकि वो किसके अनुसार चल रहा है? उसने अपना जीवन, अपना सोच, अपना मस्तिष्क पवित्र आत्मा के हाथ में सुपुर्द किया है। और इसी से संबंधित मैं आपके लिए पढ़ूंगा, एक बहुत अच्छा पद पाया जाता है और लिखा हुआ है कि इफिसियों इफिसियों गलातियों पाँच अठारह, यदि तुम आत्मा के चलाए चलते तो व्यवस्था के अधीन न रहे। यदि हम आत्मा के अनुसार चलते तो शरीर के जो काम है वो नहीं होता। इफिसियों उसका पांच अध्याय और अठारह पद भी मैं आपके लिए पढ़ देता हूं। इफिसियों उसका पांच अठारह में क्या लिखा हुआ है?
दाखरस से मतवाले ना बनो। क्यों भाई? क्योंकि इससे क्या होता है? लुचपन होता है। आप और हम अच्छी तरह से जानते हैं, जो शराब पीता है, शराबी है और वो ज़्यादा पी लेता है तो बस सड़क के किनारे गिर जाता है, उसको पता नहीं, उसको कुछ सुध बुध नहीं रहती कि वो कहाँ है, हैं? और लोग सोचते हैं अरे पागल आदमी है, पड़ा हुआ है ज़मीन में। क्यों? क्योंकि उससे क्या है, लुचपन होता है, उसने पी रखी है। पर पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ। तो अब ये पवित्र आत्मा से परिपूर्ण कैसे होंगे जी? आप प्रार्थना करिए। मैं प्रार्थना कर रहा हूं कि प्रभु तो मेरे जीवन को, मेरे आत्मा को, मेरे शरीर की अभिलाषाओं को अपने कंट्रोल में ले ले। पवित्र आत्मा मेरे मस्तिष्क में काम करे, आ, मेरे सोचने के तरीका पवित्र आत्मा के अनुसार हो, वचन के अनुसार हो। तो क्या होता है जब ऐसे हम बात करते हैं, तब हम आत्मा के कंट्रोल में, आत्मा के नियंत्रण में आते हैं। और जब हम आत्मा के नियंत्रण में आते हैं तो भाई हम क्या देखते हैं, गलातियों उसका पांच अध्याय और आत्मिक फल लाते हैं। शारीरिक मनुष्य कौन सा फल लाता है? वही जो मैंने आपके सामने यहाँ पर अभी पढ़ा, जैसे कि व्यभिचार, गंदे काम, मूर्ति पूजा, टोना, जादू, बैर, झगड़ा, लड़ाई झगड़ा, ईर्ष्या, क्रोध, विरोध, डा मतवालापन, लीला क्रीड़ा और भी ऐसे काम। वो क्या है? वो शरीर के अनुसार है, क्योंकि शरीर पर मन लगाना तो मौत है और ये मौत ले आता है। लेकिन जो आत्मा पर, पवित्र आत्मा पर मन लगाता, पवित्र आत्मा जो त्रिएक परमेश्वर का एक विशेष भाग है, वो हमारे जीवन में जब आता है तो हम आत्मिक बन जाते, तब हम शारीरिक नहीं होते। और जब हम आत्मिक बन जाते हैं तो आत्मा का फल भी आ जाता है साहब। हम्म? और ये आत्मा का फल क्या है, मैं आपके लिए पढ़ देता हूं, गलातियों पांच बाईस से आगे पढ़ूंगा। पर आत्मा का फल, अब देखिए बिल्कुल विरोध में, शारीरिक जो क्रियाएं हैं, जो चीजें निकलती हैं, उसके भी बिल्कुल अपोजिट है, बिल्कुल अलग है। पर आत्मा का फल प्रेम, आनंद, शांति, धीरज, दया, भलाई, विश्वास, नम्रता और संयम है। ऐसे ऐसे कामों के विरोध में कोई व्यवस्था नहीं। और जो मसीह यीशु के हैं, उन्होंने शरीर को उसकी लालसाओं और अभिलाषाओं समेत क्रूस पर चढ़ा दिया है। कहां चढ़ा दिया है? क्रूस पर। जो भी शरीर की अभिलाषाएं, जो मैंने पढ़ा था ना, लालच, घमंड, चोरी, धोखा, शरीर की अभिलाषाएँ, आँखों की अभिलाषाएँ, व्यभिचार, लालच, इविल थॉट्स, बुरे विचार, ये कहाँ पर लगा दिए? क्रूस पर। और अब मैं किसके अनुसार चल रहा हूँ? पवित्र आत्मा के अनुसार। तो हम उसको क्रूस पर टांग देते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, यदि हम आत्मा के द्वारा जीवित हैं तो आत्मा के अनुसार चले भी। हम घमंडी होकर ना एक दूसरे को छेड़ें और ना एक दूसरे से डाह करें। एक बहुत अच्छा पद मैं आपके लिए पढ़ना माँगता हूँ और वो पाया जाता है गलतियों की पत्री और उसका दो अध्याय बीस पद। गलतियों की पत्री दो अध्याय बीस पद, सुनिए क्या लिखा हुआ है। मैं मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ और अब मैं जीवित न रहा। वही बात अभी जो है ना आपके लिए मैंने पढ़ा था, यही यहाँ पर गलतियों पांच पच्चीस छब्बीस में कि अपनी पुरानी आदतों को कहाँ चढ़ा दिया? क्रूस पर चढ़ा दिया, कील लगा दी उसके ऊपर। अब वो उसका अधिकार नहीं है मेरे जीवन में। तो यहाँ पर वही बात कह रहा है, अब मैं जीवित न रहा पर मसीह मुझ में जीवित है, और अब मैं शरीर में जो जीवित हूं तो केवल उस विश्वास से जीवित हूं जो परमेश्वर के पुत्र पर है, जिसने मुझसे प्रेम किया और मेरे लिए अपने आप को दे दिया। तो मेरे प्रिय <clears throat> भाई बहनों, यहाँ पर ये बात बहुत जरूरी है कि दो प्रकार के जो जीवन है, दो प्रकार के जो मनुष्यत्व है, पुराना मनुष्यत्व और नया मनुष्यत्व। पुराना जीवन, नया जीवन। पुराना जीवन शारीरिक है और नया जीवन कैसा है? आत्मिक है। पुराना जीवन, जो पुराना मनुष्यत्व है, वो शरीर के अभिलाषाओं के अनुसार अपना जीवन काटता है, है ना। कभी-कभी मेरे जीवन में भी ऐसा आ जाता है, घमंड, हम्म, धोखाधड़ी की बात आ जाती है, लस्टफुल आईज, हाँ, कभी-कभी आंखों की अभिलाषा आ जाता है। लेकिन पवित्र आत्मा फिर मुझको बोलता नहीं, ये तुम्हारी आंखें, ये तुम्हारे हाथ, ये तुम्हारा मस्तिष्क अब प्रभु का है, आत्मा में चलो, प्रार्थना करो। और एकदम से फिर मैं प्रार्थना करता हूं कि प्रभु मेरी तू अगुवाई कर और पवित्र आत्मा मेरे जीवन को तू पूरी रीति से चला। तो हमें उन पुराने शारीरिक अभिलाषाओं को, आदतों को क्रूस पर चढ़ाना है। अपने आप में तो नहीं हो सकता, लेकिन प्रभु यीशु मसीह के अनुग्रह में जरूर हो सकता है और हुआ भी है, है ना। तो उन आदतों को जो छूट नहीं रही है, यीशु तू मुझे मेरी इन आदतों को अपने आ, साथ क्रूस पर चढ़ा है, मैं चढ़ाता हूं, चढ़ाती हूं। ईर्ष्या, घमंड, हम्म, राय, झगड़ा, द्वेष, ये क्या है? ये शारीरिक है।
लेकिन इन सबको छोड़ करके आत्मिक, आत्मा के जो फल है जो मैंने आपके सामने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा, गलतियों उसका पाँच बाईस से लेकर बाईस तेईस चौबीस में, तो वो व्यक्ति क्या है? नया है। आपने शायद वो गाना भी सुना होगा, जब से प्यारा यीशु आया मेरा जीवन बदल गया, जब से मैंने उसे है पाया मेरा जीवन बदल गया। पहले मैं क्या था? शारीरिक था, पुराना मनुष्य था। अब मैं कौन हूं? आत्मिक हूं, पवित्र आत्मा के अनुसार चलता हूं, पवित्र आत्मा के अनुसार चलती हूं। तो आइए हम आज के इस मनन में ध्यान दें, दो मनुष्यत्व जो जिसके बारे में बाइबल कहती है, पुराना मनुष्यत्व और नया। पुराने मनुष्यत्व को निकाले, पुराने कपड़ों को निकाले, पुराने दिलों को निकाले, पुराने मनुष्यत्व को क्रूस पर चढ़ाएं और नया मनुष्यत्व हम पहने रहें, जो पवित्र आत्मा के अनुसार उसके चलाए चलते हैं। प्रार्थना करें कि प्रभु हमारी इसमें अगुवाई करे कि हम पवित्र आत्मा के नियंत्रण में अपना नया जीवन, आत्मिक जीवन चलाएं। आमीन।